मंडे स्थित आईटी आई सहस्थान में इलेक्ट्रोनिक्स गुर्ज निर्माता कंपनी पैंग्विन इलेक्ट्रोनिक्स प्राइविट लिम्टेड के द्वरा केंपस सिंट्रिव्यू का आयजन किया गया आईटी आई मंडी की अनुदेशक अप्रेम धिमान ने बताया कि प्रधानाचारे की निर्देशा अनुसार आईटी आई मंडी में केंपस सिंट्रिव्यू का आयजन किया गया है और इसमें 55 आईटी आई में प्रशिक्षत अभ्यार्तियों ने भाग लिया उन्होंने बताया कि कंपनी के द्वरा 30 रिक्त पदों के लिए इस केंपस सिंट्रिव्यू का आयजन किया गया है और 18 से 30 वर्श के युवाउं ने इस केंपस सिंट्रिव्यू में भाग लिया परत रिंप्रीवर हें कि कंपनी और ही मचल में ही लोगों को करोज़कार दे रही है मडी है इसके दमेसsych कंपनी जो इसमें है वह 18-30 साल है जो भी अभी अभी अर्थे 18-30 साल के उमर में हैं वो सभी जो यहां पर इंटर्व्य दे रहे हैं और पास-उट इसमें सारे जो अकंडेट हैं और सबसे बड़ी बात है कि Electrical और Electronics, Mechanical Electronics वालो बच्चों को भी यहां पर काफी अच्छा मौका है क्योंकि इनके लिए काफी कम campus interview रहता है और Mechanical Electronics के वाले बच्चे जो है वो काफी select हुए इसमें और साथ में इसमें जो है company के दोरा जो सुविदा हैं उनके लिए खाने का खाना भी subsidized rate पे वहाँ पर मिलेगा इनको और उसके साथ ही त्रास्पोर्टिशन का भी company दोरा ही दिया जाएगा और जिसके बाद एक साल तक तो company इनको training base पे रखती है लेकिन एक साल के बाद जो है company जैसे ही इनके performance अगर अच्छी होगी तो company इनको company base पे ले लेगी और अच्छी बात है कि इस तरह की company अगर campus के लिए आती हैं हमारे पास यह interview को जो ब्लोग select होते हैं तो बहुत अच्छी बात है कि हम लोगों को रोजगार महियक आ रहे हैं और यह हमारे सब जो पूरा जो है वो हमारे principle इंजिनेर सिविंदे डोगर के प्रैसों के कारणी ह हो पा रहा है कि जब से हो आए हैं तब से ही लगातार company जो कमीने में कम से कम चार पांच पास company जो प्लेस्मेंट करने आती हैं आप आइटी मंडी पिछले काफी वर्शों से आइटी ट्रेड में प्रशिक्षत युवां को सरकारी और गैर सरकारी च्छितर में रोजगार उ झाल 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 झाल